हेलो बच्चों, welcome to my channel. मैं आपको करा रही हूँ third chapter playing with numbers. हम इसकी एक्सरसाइज 3.1 और 3.2 कर चुके हैं। अगर आपने नहीं देखी है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहाँ जाएँ और इसको देखें दोनों एक्सरसाइज को। उसके बाद ये एक्सरसाइज देखें। आज हम कराएँगे exercise 3.3। फर्स्ट क्वेश्चन करेंगे हम इसका। इस चैप्टर के अंदर हमें डिविजिबिलिटी रूल्स करने हैं, तो मैं आपको जब ये एक्सरसाइज करा रही हूँ अब 3.3, तो मैं आपको एक एक करके हर चीज़ समझाऊंगी इसके अंदर कि कैसे डिविजिबिलिटी रूल्स को अप्लाई करते हैं। तो हमें दिया हुआ question first, using divisibility test determine which of the following numbers are divisible by 2, by 3, by 4, by 5, by 6, by 8, by 9, by 10, by 11। हमें आंसर यस और नो में देना है। तो टेबल मैंने फिल कर दी है आपके लिए, लेकिन ये टेबल मैंने ऐसे ही नहीं फिल की, मैंने इसको एक एक सम बिल्कुल आराम से समझाया है और वो मैं अभी आपको समझा रही हूँ। सबसे पहले करेंगे हम डिविजिबिलिटी बाय 2। तो कोई भी नंबर आपको दे रखा है तो आपको कैसे पता चलेगा नंबर को देखने से ही कि वो 2 से डिविजिबल होगा या नहीं। अगर टेन वंस प्लेस पर अगर कोई नंबर है हमारे पास, अगर उसकी वंस प्लेस पे 0, 2, 4, 6 या 8 है तो समझ लो कि नंबर 2 से डिवाइड हो जाएगा। सबसे पहले करेंगे हम 990, तो 0 है वंस प्लेस पे, it is divisible by 2। 1586, ones place पे क्या है 6, so it is divisible by 2। Now 275, तो 5 है इसके वंस प्लेस पे, ये एक ऑड नंबर है तो it is not divisible by 2। 6686, 6 even number at ones place, so it is divisible by 2। 639210, 0 है वंस प्लेस पे तो ये 2 से डिवाइड हो जाएगा। अब ये देखो नंबर आप 429714, इसमें 4 है वंस प्लेस पे तो इवन नंबर है, ये 2 से डिवाइड हो जाएगा। 2856, 6 क्या है, इवन नंबर है, वंस प्लेस पे है तो ये 2 से डिवाइड हो जाएगा। 0 है वंस प्लेस पे तो ये 2 से डिवाइड हो जाएगा नंबर।
अब इसमें देखो आप, सबसे लास्ट जो डिजिट है वंस प्लेस पे वो नाइन है। तो नाइन क्या है? ये एक ऑड नंबर है वंस प्लेस पे, तो ये टू से डिवाइड नहीं होगा। अब हम करेंगे डिविजिबिलिटी बाय थ्री। तो जो आंसर्स हमारे आए हैं टू से, ये आपने इसमें टेबल में फिलअप करने हैं। ये आपकी टेबल दी हुई है, इसमें आपने टेबल में टू वाले सारे ऐसे फिलअप करने हैं। इसके बाद करेंगे हम divisibility by three. Divisibility by three का रूल क्या है? जो हमारा नंबर दिया हुआ है, कोई भी नंबर है हमारे पास, हम उसकी डिजिट्स को सम करेंगे और देखेंगे कि वो सम थ्री से डिवाइड होता है तो नंबर डिविजिबल है थ्री से, अगर नहीं होता है तो नंबर थ्री से डिविजिबल नहीं होगा। सबसे पहले दिया हुआ है nine nine zero, sum of digits कितना हो जाएगा? नाइन प्लस नाइन एटीन, तो एटीन थ्री से डिवाइड हो जाएगा। सो हमारा ये जो दिया हुआ है नाइन हंड्रेड नाइन्टी, ये थ्री से डिवाइड हो जाएगा। तो इसमें लिखेंगे आप yes. One five eight six, sum of digits one five eight six twenty, twenty three की टेबल में नहीं आता, सो ये नंबर थ्री से डिवाइड नहीं होगा। टू सेवन फाइव, सम करेंगे डिजिट्स का, टू सेवन और फाइव, ये हमारा हो गया फोर्टीन, फोर्टीन थ्री से डिवाइड नहीं होगा, तो ये नंबर भी थ्री से डिवाइड नहीं होगा। नेक्स्ट सिक्स सिक्स एट सिक्स, हमारा सम आता है twenty six, twenty six three से डिवाइड नहीं होगा, तो ये नंबर जो हमारा है ये भी थ्री से डिवाइड नहीं होगा। अब हमारा नंबर है six three nine two one zero, sum करेंगे डिजिट्स का हम, ये जो पांच डिजिट्स दी हुई हैं इसका आ गया सम हमारा twenty one, twenty one three से डिवाइड हो जाएगा, तो ये जो हमारा नंबर दिया हुआ है स्टार्टिंग में ये थ्री से डिवाइड हो जाएगा। Four two nine seven one four, sum करेंगे डिजिट्स का, ट्वेंटी सेवन है तो ट्वेंटी सेवन डिवाइड हो जाता है थ्री से, तो ये जो हमारा नंबर है ये थ्री से डिवाइड हो जाएगा। Two eight five six, sum करेंगे डिजिट्स का, ट्वेंटी वन है, ट्वेंटी वन डिवाइड हो जाता है तीन से, थ्री से, तो ये जो हमारा है टू एट फाइव सिक्स ये हमारा थ्री से डिवाइड हो जाएगा। Three zero six zero, sum क्या हो गया डिजिट्स का, नाइन, नाइन डिवाइड हो जाता है थ्री से, तो ये जो हमारा नंबर है ये हमारा थ्री से डिवाइड हो जाएगा।
नेक्स्ट नंबर हमारा, इसमें सम करेंगे, हमारा थर्टी आता है। थर्टी थ्री से डिवाइड हो जाता है, तो ये जो हमारा नंबर दिया हुआ है ये थ्री से ओवरऑल डिवाइड हो जाएगा। अब हम इन सारी जो हमने यस और नो देखे हैं ये हम टेबल में फिलअप कर लेंगे। अब हम करेंगे डिविजिबिलिटी बाय फोर। कोई भी नंबर अगर उसकी लास्ट टू डिजिट्स फोर से डिवाइड हो जाती हैं तो जो पूरा नंबर है वो फोर से डिवाइड हो जाएगा। जैसे आपके पास फोर हंड्रेड सिक्सटीन है तो इसकी लास्ट की टू डिजिट्स क्या हैं, सिक्सटीन, ये फोर से डिवाइड हो जाती हैं सिक्सटीन, तो हमारा नंबर ये पूरा फोर से डिवाइड हो जाएगा। नाइन हंड्रेड नाइन्टी, इसकी लास्ट डिजिट्स क्या हैं, नाइन्टी, नाइन्टी फोर से डिवाइड नहीं होता, तो ये जो हमारा नंबर है ये डिवाइड नहीं होगा फोर से। सेकंड नंबर है, इसकी डिजिट्स हैं, लास्ट डिजिट्स हैं एटी सिक्स, एटी सिक्स फोर से डिवाइड नहीं होता, इसलिए ये नंबर फोर से डिवाइड नहीं होगा। Two seventy five, last two digits हैं सेवेंटी फाइव, ये फोर से डिवाइड नहीं होती, तो ये टू सेवेंटी फाइव भी फोर से डिवाइड नहीं होगा। Six six eight six, last की डिजिट्स कौन सी हैं, एट्टी सिक्स हैं, एट्टी सिक्स फोर से डिवाइड नहीं होता, तो ये नंबर फोर से डिवाइड नहीं होगा। लास्ट की डिजिट्स हैं टेन, टेन फोर से डिवाइड नहीं होता, तो ये नंबर भी डिवाइड नहीं होगा। लास्ट की डिजिट्स हैं फोर्टीन, फोर्टीन फोर से डिवाइड नहीं होता, तो ये नंबर भी फोर से डिवाइड नहीं होगा। Two eight five six, last की डिजिट्स हैं फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स फोर से डिवाइड हो जाता है, तो ये हमारा नंबर फोर से डिवाइड हो जाएगा। Three zero six zero, last की टू डिजिट्स हैं सिक्सटी, ये फोर से डिवाइड हो जाता है, तो ये होल नंबर फोर से डिवाइड हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर में थ्री नाइन, ये दो डिजिट्स हैं, these are not divided by four, so this number will not be divided by four. अब हम करेंगे डिविजिबिलिटी बाय फाइव। तो इसका रूल क्या है, if a number has zero, now we will do divisibility by five. If a number has zero और five at ones place, the number is divisible by five. अगर वंस प्लेस पे जीरो होगा या फिर फाइव होगा तो ये नंबर पूरा नंबर फाइव से डिविजिबल होगा। सबसे पहले दे रखा है नाइन हंड्रेड नाइन्टी, जीरो है वंस प्लेस पे, तो ये फाइव से डिवाइड हो जाएगा।
One five eight six six है यहाँ पे वंस प्लेस पे, ये फाइव से डिवाइड नहीं होगा। टू सेवेंटी फाइव फाइव है वंस प्लेस पे तो ये डिवाइड हो जाएगा। Six six eight six six है वंस प्लेस पे तो ये डिवाइड नहीं होगा। इसमें ज़ीरो दे रखी है वंस प्लेस पे, ये डिवाइड हो जाएगा। यहाँ पे क्या है, फोर है वंस प्लेस पे तो ये फाइव से डिवाइड नहीं होगा। Two eight five six six है वंस प्लेस पे, ये डिवाइड नहीं होगा फाइव से। थ्री ज़ीरो सिक्स ज़ीरो, ये वंस प्लेस पे ज़ीरो है तो ये फाइव से डिवाइड हो जाएगा। यहाँ पे ये नाइन है वंस प्लेस पे तो ये फाइव से डिवाइड नहीं होगा। अब हम करेंगे डिविजिबिलिटी बाय सिक्स। इसका रूल क्या है? If a number is divisible by both two and three then it is divisible by six also. अगर कोई नंबर दो और तीन दोनों से डिवाइड हो जाएगा तो नंबर सिक्स से भी डिवाइड हो जाएगा। तो इसके लिए हम फर्स्ट पेज पे दोबारा से जाएंगे। आप देखिए यहाँ पे शुरू में दिया हुआ है हमारा नाइन हंड्रेड नाइन्टी, ये टू से और थ्री से दोनों से डिवाइड हो रहा है तो इसको हम सिक्स में यस लिख देंगे। अगले वाला देखो आप, टू से डिवाइड हो रहा है, थ्री से नहीं हो रहा, तो इसको लिखेंगे नो। टू सेवेंटी फाइव दोनों केसेस में नो है तो यहाँ आ जाएगा नो। यहाँ यस है, यहाँ नो है। हमारे रूल क्या है कि टू से भी डिवाइड होना चाहिए नंबर और थ्री से भी, तभी यहाँ पे हमें यस लिख पाएंगे। तो यहाँ पे आ जाएगा नो। यहाँ पे ये नंबर दोनों से डिवाइड हो रहा है, टू से भी और थ्री से भी, तो इसका आंसर लिखेंगे हम यस। ये नंबर दोनों से डिवाइड हो रहा है, टू से भी थ्री से भी, तो यहाँ पे ये सिक्स से भी डिवाइड हो जाएगा। टू एट फाइव सिक्स है, ये दोनों से डिवाइड हो रहा है, टू से भी थ्री से भी, तो यहाँ पे ये सिक्स से भी डिवाइड हो जाएगा। थ्री ज़ीरो सिक्स ज़ीरो दोनों से डिवाइड हो रहा है, टू से भी और थ्री से भी, तो ये सिक्स से भी डिवाइड हो जाएगा। इस केस में क्या है, ये टू से डिवाइड नहीं हो रहा, थ्री से डिवाइड हो रहा है, तो हम इसको नो लिखेंगे। अब हम करेंगे डिविजिबिलिटी बाय एट।
If the number formed by last three digits is divisible by eight, then number will be divisible by eight. हमारे पास कोई भी नंबर है, अगर उसकी पीछे की तीन वाली डिजिट्स हैं, अगर वे एट से डिवाइड होती हैं तो हमारा पूरा नंबर एट से डिवाइड हो जाएगा। फोर में हमने सिर्फ दो डिजिट्स देखी थी और एट में हम थ्री डिजिट्स देखेंगे। तो सबसे पहले हमारा है नाइन नाइन्टी, इसकी नम, इसमें डिजिट्स ही तीन दे रखी हैं इस नंबर में, तो हम इसको डायरेक्टली डिवाइड कर लेंगे। तो ये पूरा डिवाइड नहीं होता, इसको हम लिखेंगे no, nine hundred ninety is not divisible by eight. Now one five eight six, last three digits are eight five eight six, eight से डिवाइड करेंगे तो ये कम्प्लीटली डिवाइड नहीं होता, तो हमारा ये नंबर एट से डिवाइड नहीं होगा। नेक्स्ट हमारा टू सेवेंटी फाइव, इसकी लास्ट डिजिट्स हैं टू सेवन फाइव, इसको हम एट से डिवाइड करेंगे, ये हमारा एट से कम्प्लीटली डिवाइड नहीं होता, हमारा थ्री इसमें रिमाइंडर बचता है, तो ये एट से डिवाइड नहीं होगा। सिक्स सिक्स एट सिक्स, जो पीछे की तीन डिजिट्स हैं वे क्या क्या हैं, सिक्स एट सिक्स, एट से डिवाइड करेंगे, ये हमारा एट से कम्प्लीटली डिवाइड नहीं होता, तो ये डिवाइड नंबर एट से नहीं होगा। नेक्स्ट यहाँ पे हमारी थ्री डिजिट्स हैं पीछे की, दो सौ दस, टू हंड्रेड टेन, इसको एट से डिवाइड करेंगे, हमारा टू रिमाइंडर बचता है, तो ये जो हमारा नंबर है ये एट से डिवाइड नहीं होगा। अब हम करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट पार्ट इसका। इसमें थ्री डिजिट्स दे रखी हैं सेवन वन फोर, तो ये एट से कम्प्लीटली डिवाइड नहीं हो रहा है, इसमें दो बच जाता है, तो this number is not divisible by eight. Two eight five six, last की डिजिट्स देखेंगे हम, एट फाइव सिक्स हैं, एट से हमने डिवाइड किया, वन हंड्रेड सेवन आया और ये हमारा कम्प्लीटली डिवाइड हो गया, तो ये एट से डिवाइड हो जाएगा। थ्री ज़ीरो सिक्स जीरो, लास्ट की डिजिट्स कौन सी हैं, जीरो सिक्स जीरो, डिवाइड करेंगे एट से, तो ये हमारा एट से कम्प्लीटली डिवाइड नहीं होता, इसमें फोर बच जाता है, तो ये डिविजिबल नहीं होगा। लास्ट की थ्री डिजिट्स हैं इसमें एट थ्री नाइन, इसको डिवाइड करेंगे हम एट से, सेवन इसमें रिमाइंडर आ जाता है, तो ये एट से डिवाइड नहीं होगा।
Divisibility by nine rule क्या है इसका? If sum of digits of a number is divided by nine then the number itself is divisible by nine. हमने थ्री में डिविजिबिलिटी रूल किया था, सम करेंगे डिजिट्स का, अगर वो थ्री से डिवाइड हो जाएगा तो नंबर भी डिवाइड हो जाएगा। लेकिन इसमें जो हम सम करेंगे डिजिट्स का वो नाइन से डिवाइड होना चाहिए, तभी नंबर नाइन से डिवाइड होगा। तो पहला पार्ट है इसका नाइन नाइन ज़ीरो, सम हो गया डिजिट्स का हमारा eighteen. Sum of the digits is eighteen, it is divisible by nine, so nine ninety is divisible by nine. One five eight six sum क्या हो गया हमारा ट्वेंटी, ट्वेंटी नाइन से डिवाइड नहीं होगा तो हमारा ये नंबर नाइन, नाइन से डिवाइड नहीं होगा। टू सेवन फाइव सम हो गया हमारा फोर्टीन, फोर्टीन को हम नाइन से डिवाइड नहीं कर सकते, सो ये जो नंबर है टू सेवेंटी फाइव ये हमारा नाइन से डिवाइड नहीं होगा। Next six six eight six sum आ गया डिजिट्स का ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स नाइन से डिवाइड नहीं होता तो हमारा ये नंबर भी नाइन से डिवाइड नहीं होगा। सम किया हमने ट्वेंटी वन आया, ट्वेंटी वन नाइन की टेबल में नहीं आता है तो ये हमारा नंबर डिवाइड नहीं होगा। यहाँ पे हमने सम किया डिजिट्स का, यहाँ आ गया twenty seven, twenty seven is divisible by nine, so this number is divisible by nine. Two eight five six sum आ गया twenty one, twenty one is not divisible by nine, so this number is not divisible by nine. Three zero six zero sum आ गया डिजिट्स का नाइन, नाइन आ गया इसका सम, तो नाइन नाइन से डिवाइड हो जाएगा तो हमारा थ्री ज़ीरो सिक्स जीरो भी नाइन से डिवाइड हो जाएगा। इसमें हम सम करेंगे डिजिट्स का, ये आता है हमारा थर्टी, थर्टी नाइन से डिवाइड नहीं होगा इसलिए ये नंबर भी हमारा नाइन से डिवाइड नहीं होगा। Now we will do divisibility by ten. If a number has zero at ones place then it is divisible by ten. Five में हमने क्या किया था, if a number has zero और five at ones place then it is divisible by ten. Five के केस में क्या था, जीरो और फाइव होने चाहिए वंस प्लेस पे, और टेन के केस में क्या है, वंस प्लेस पे जीरो होना चाहिए।
तो इसको हम डायरेक्टली टेबल में फिलअप कर लेंगे। यहाँ पे जैसे 128 है, नो, 990, यस, जीरो है यहाँ पे, नो, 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 यस, यहाँ पे जीरो वंस प्लेस पे, नो, नो, यस, यहाँ पे जीरो वंस प्लेस पे, यहाँ पे नाइन है लास्ट में, तो ये होगा नो। अब हम करेंगे डिविजिबिलिटी बाय इलेवन। इसको आप थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे, ये थोड़ा सा आपको टफ लगेगा, लेकिन आप समझेंगे तो आपको इजी लगेगा। आपको कोई भी नंबर दे रखा है तो आपने क्या करना है, उसके डिजिट्स जो ओड प्लेस पे हैं राइट साइड से, जिस साइड से आप पेन से लिखते हैं उस साइड से आप डिजिट्स को देखेंगे। पहले ओड प्लेस पे जितनी डिजिट्स हैं उनका सम करेंगे, फिर क्या करेंगे उसमें से जो डिजिट्स इवन प्लेस पे हैं उनका सम करेंगे। इनका जो डिफरेंस आएगा, अगर वो जीरो आता है या इलेवन से डिवाइड हो जाता है तो नंबर इलेवन से डिवाइड होगा। एक बार दोबारा बता देती हूँ मैं आपको, जिस साइड से आप लिखते हैं, जिस हाथ से आप लिखते हैं, इसी साइड से आप डिजिट्स को देखेंगे। जो डिजिट्स ओड प्लेस पे हैं उनका सम करेंगे और जो डिजिट्स इवन प्लेस पे हैं उनका सम करेंगे। फिर उसका जो डिफरेंस आएगा दोनों का, अगर वो डिफरेंस जीरो आता है या इलेवन से डिवाइड हो जाता है तो जो हमारा नंबर दे रखा है वो इलेवन से डिवाइड हो जाएगा। मैं आपको एक एक करके इसके सारे पार्ट कराऊंगी। अब जैसे हमारा है नाइन नाइन ज़ीरो, तो आपकी ओड प्लेस देखो अब आप, ये है हमारा ओड प्लेस वन और थ्री, तो ये हो गया नाइन, और इवन पे क्या है नाइन, नाइन में से नाइनस माइनस नाइन करेंगे तो जीरो आ जाएगा, ये हमारा इलेवन से डिवाइड हो जाएगा। वन फाइव एट सिक्स, आप इन डिजिट्स को नंबर दे सकते हैं वन टू थ्री फोर, जैसे वन फाइव एट सिक्स, इस डिजिट्स को आप नंबर दे दीजिए वन टू थ्री फोर। तो आप देखो अब ओड प्लेस पे कौन सी डिजिट्स हैं, वन और फोर। वन के नीचे क्या है हमारा सिक्स, फोर के नीचे क्या है वन, ये हो गया हमारा सेवन। अब आप देखो इवन प्लेस पे टू और फोर, एट और one, eight plus one nine, seven में से हम नाइन माइनस करेंगे। अब seven minus nine minus two, ना तो ये जीरो है और ना ही ये इलेवन की टेबल में आता है, तो ये हमारा नंबर इलेवन से डिवाइड नहीं होगा।
टू सेवेंटी फाइव, तो फाइव और टू और डिजिट्स हो गई है तो सेवन, और बीच में जो सेवन है ये हमारी इवन डिजिट है, जैसे टू सेवन फाइव। इसको डिजिट वन दे दो, इसको डिजिट टू दे दो, इसको थ्री नंबर दे दो। अब ओड पे देखो आप, five plus two is equal to seven, और ये आ गई हमारी इवन डिजिट सेवन। सेवन में से सेवन माइनस करेंगे तो ये आ गया हमारा जीरो, तो ये नंबर इलेवन से डिवाइड हो जाएगा। उसके बाद है सिक्स सिक्स एट सिक्स, तो इसकी डिजिट्स होगी सिक्स और सिक्स ट्वेल्व, सिक्स और एट फोर्टीन, ट्वेल्व में से फोर्टीन करेंगे माइनस तो माइनस टू, ये हमारा डिवाइड नहीं होगा।
तो बाइक खड़ी करनी
Six three nine two one zero,
चाबी नहीं
इसको आप मैं मैं करके दिखा देती हूँ एक बार बिल्कुल से अलग से आपको। Six three nine two one zero, आप डिजिट्स नंबर देंगे one two three four five six. अब ओड डिजिट्स को आप अलग से जोड़ेंगे। ओड पे हमारी क्या क्या है, जीरो टू और फाइव, ये आ गया हमारा आंसर यहाँ पे सेवन, ये हमारा ओड पे आ गया।
नहीं।
अब हम करेंगे इवन पे। इवन पे हमारा आ गया वन नाइन और सिक्स, वन नाइन सिक्स, ये आ गया हमारा सिक्सटीन। एक साइड आ गया हमारा।
पीछे नहीं हो पोज वाला।
अब हम करेंगे six three nine two one zero. मैंने इसमें डिजिट्स को नंबर दे दिया है one two three four five six. सबसे पहले हम ओड प्लेस पे लेंगे। ओड प्लेस पे हमारी जीरो है, टू है और ये थ्री है, तो ये हमारा आ गया फाइव। ठीक है, अब हम लेंगे इवन प्लेस पे। इवन प्लेस पे हमारा टू के नीचे हमारा वन है, फोर के नीचे नाइन है और सिक्स के नीचे सिक्स है, तो हमारा आ गया सिक्सटीन। अब फाइव और सिक्सटीन इनका डिफरेंस आ जाएगा हमारा eleven. Whether it is positive और नेगेटिव, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि ये पॉजिटिव आता है या नेगेटिव आता है, ये सिर्फ जीरो होना चाहिए या इलेवन की टेबल में आना चाहिए। तो ये हमारा आंसर हो गया यस, आंसर हमारा इलेवन है, तो ये इलेवन से मल्टीप्लाई, इलेवन से डिवाइड हो जाएगा। नेक्स्ट करेंगे हम, यहाँ पे थर्टीन आ गया डिफरेंस, थर्टीन आ गया सम ऑफ डिजिट्स, और इस केस में आ गया फोर्टीन, तो इसका आंसर आता है माइनस वन, तो ये इलेवन से डिवाइड नहीं होगा, इसको हम लिखेंगे no. Two eight five six, six और एट यहाँ पे लिखेंगे फोर्टीन, फाइव और टू सेवन, ये आ गया सेवन नो।
Three zero six zero odd place पे हो गया ज़ीरो और इवन प्लेस पे हो गया नाइन, तो डिफरेंस आ गया माइनस नाइन, तो ये इलेवन से डिवाइड नहीं होगा। लास्ट है ये हमारा four zero six eight three nine. इसमें हम क्या करेंगे, डिजिट्स लेंगे नाइन, एट और ज़ीरो, ये हमारी ओड प्लेस पे हैं, सेवनटीन आ गया। इवन प्लेस की लेंगे हम थ्री, सिक्स और फोर, ये आ गया हमारा थर्टीन, तो डिफरेंस आ गया हमारा फोर, तो आंसर होगा इसका नो, ये नंबर हमारा डिवाइड नहीं होगा। तो मैंने आप आज आपको 3.3 का फर्स्ट पार्ट बिल्कुल पूरा एक्सप्लेन करके करा दिया है। जो इसके बचे हुए क्वेश्चंस हैं मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में करूँगी। तब तक के लिए okay, have a nice day, bye bye बच्चों।